जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel anokha andazz में। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Physical features of India का जो भी डिवीज़न किया गया है उसको हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो उससे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जानना पड़ेगा ना india के बारे में। अब बताओ, आपके बारे में कोई पूछेगा तो कि आप क्या हो, आपके my self ही पूछ लिया तो आप क्या बताओगे उसको? सबसे पहले तो अपना बेसिक इन्फॉर्मेशन दोगे ना कि हाँ मेरा नाम ये है, मेरे पिताजी का नाम ये है, मैं इतनी क्लास में पढ़ता हूँ, ऐसे ऐसे करके इन्फॉर्मेशन दोगे। तो सबसे पहले हम लोग india के भी कंटेक्स्ट में यही पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो को। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करना, like कर दो, comment कर दो और शेयर भी कर दो भाई जल्दी से, ताकि मेरे वीडियोस आपको जल्दी जल्दी मिलते रहे। ठीक है, तो चलो अब स्टार्ट करते हैं।
तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं basic information about India. मतलब हम लोग Physical Geography of India के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, तो उससे पहले उसका जो बेसिक नॉलेज है वो जानना हम लोगों को बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि india का सबसे पहले Geography के टर्म्स में तो बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसका लैटिट्यूड हम लोग को देखना पड़ रहा है, लॉन्गिट्यूड देखना पड़ रहा है, कौन से हेमिस्फीयर पे पड़ रहा है, इसका डायरेक्शन क्या है, मतलब बहुत सारा चीज़ों को हम लोगों को देखना पड़ रहा है, तभी जाके हम लोग समझ सकते हैं कि ये Physical Geography में india का क्या रोल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले basic information about India. तो सबसे पहले लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ india, यानी india का जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है उसको देखेंगे। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड तो हम लोग जानते हैं। लॉन्गिट्यूड क्या होता है, तो यानी कि जो ऐसे वर्टिकल लाइन आ रहा है उसको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं, यानी कि नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक जो भी लाइन आ रहा है वो लॉन्गिट्यूड के अंदर आएगा। और लैटिट्यूड क्या होता है, तो ईस्ट टू वेस्ट जो भी हॉरिजॉन्टल लाइन, लाइन जा रहा है ये हमारा लैटिट्यूड कहलाता है। तो जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है india का, तो सबसे पहले देखते हैं लॉन्गी ईस्ट और वेस्ट का जो लॉन्गिट्यूड है तो वो कितना है, 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट लॉन्गिट्यूड है। यानी कि जो india का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है तो वो क्या है, तो इस साइड में हमारा जैसे हम लोग को देखने को मिल रहा है गुजरात वाले रीजन में, तो यहाँ पर 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट है, और फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया में जा रहे हैं तो वहाँ पर 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट हो जा रहा है। फिर उसी तरह से अब हम लोग लैटिट्यूडनल एक्सटेंट देखेंगे india का, तो नॉर्थ साउथ लैटिट्यूड कितना होता है, 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक का इसका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट रहता है। यानी कि नीचे ये जो कन्याकुमारी वाला एरिया है यहाँ पर हम लोगों को 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ देखने को मिल रहा है, और अपर साइड में जहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर वाला रीजन है वहाँ पर 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ देखने को मिल रहा है। फिर उसके बाद नॉर्थ एक्सटेंट मतलब नॉर्थ साउथ एक्सटेंट को देख रहे हैं, वो कितना है तो three two one four kilometre, जो कि इंदिरा कोल से लेके कन्याकुमारी तक है। इंदिरा कोल हमारा जम्मू कश्मीर में है और कन्याकुमारी जो नीचे तमिलनाडु वाला एरिया में है उस जगह पर नॉर्थ साउथ एक्सटेंट हो गया। उसके बाद ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट देखेंगे तो ये two nine three three kilometre है, जो कि अरुणाचल प्रदेश से लेके रन ऑफ कच्छ तक है। अरुणाचल प्रदेश हमारा एकदम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो गया और रन ऑफ कच्छ जो है वो गुजरात के साइड में हो गया। तो अभी india का हम लोगों ने देखा कि लॉन्गिट्यूडनल और लैटिट्यूडनल एक्सटेंट क्या है। तो यहाँ पर देखते हैं, जैसे हम लोगों को लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट दिख रहा है तो वो कितना है, तो देखो यहाँ पर 86 डिग्री 7 मिनट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक है। यानी कि जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है india का वो 68 डिग्री 7 मिनट नॉर्थ ईस्ट से लेकर मतलब 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक है। और वहीं हम लोग अगर लैटिट्यूड्स का बात कर रहे हैं तो लैटिट्यूड्स यहाँ से ऐसे जा रहा है, तो फिर लैटिट्यूड कितना है, तो देखो यहाँ पर 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक है। तो ये हो गया india का लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट। और अभी जो हम लोगों ने देखा था नॉर्थ साउथ एक्सटेंट और ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट, तो वो ये एरिया बता रहा है कि जो india का एरिया है वो जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा एरिया ये कितना है। तो ये हो गया हमारा इधर, तो ये जो एरिया यहाँ से जा रहा है ये पूरा जम्मू कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, तो इसका जो एक्सटेंट है यानी कि ये नॉर्थ और इधर साउथ, नॉर्थ साउथ का जो एक्सटेंट है वो three two one four kilometre है। जबकि यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एरिया हम लोग को दिखा रहा है यानी कि वेस्ट से लेके जो ईस्ट तक का हमारा एक्सटेंट है, यानी कि india कहाँ तक फैला हुआ है, तो वो two nine three three kilometre है। तो ये हम लोगों ने देख लिया है। अब आगे फिर उसके बाद southern most point of India, यानी कि जो india का लैंड है उसमें से सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा हो जाता है, तो पिग्मिलियन पॉइंट या इंदिरा पॉइंट भी इसे बोला जाता है। ये कहाँ पर है, तो अंडमान निकोबार आइलैंड वाला एरिया में है। नॉर्थर्न मोस्ट पॉइंट को बोला जाए तो ये इंदिरा कॉल हो जाता है जो कि जम्मू कश्मीर में है हमारा। ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट हो जाए तो ये किबिथू है जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। और वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो गोहार मोती है जो कि गुजरात में हम लोगों को देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो हमारा india है वहाँ का सब नॉर्दर्न, ईस्टर्न, सदर्न और वेस्टर्न पॉइंट को यहाँ पर दिखाया जा रहा है। जैसे सदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा हो गया, तो इंदिरा पॉइंट हो गया, या फिर इसको पिग्मेलियन पॉइंट भी बोला जाता है। फिर northern most point Indira col जो कि जम्मू कश्मीर में है।
ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट किबिथू जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, और वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट गुहार मोती जो कि हमारा गुजरात वाले एरिया में है। तो इतना हम लोग समझ गए। अब आगे एरिया के बारे में बात करते हैं कि india का जो एरिया है पूरे वर्ल्ड बेसिस पे वो कितने नंबर पर आता है।
india का
तो seventh largest country in the world. तो india का जो नंबरिंग है उसका एरिया और उसके साइज़ के हिसाब से तो वो वर्ल्ड में सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री आता है। After Russia, Canada, USA, China, Brazil, Australia and India. तो सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री आ रहा है, यानी कि इससे भी पहले छः और भी बड़े बड़े देश हैं। तो सबसे पहला देश है रशिया, फिर कनाडा, फिर यूएसए, फिर चाइना, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया और फिर आता है हमारा india. तो ऐसे करके जो सेवेंथ नंबर पे india आता है हमारा। फिर उसके बाद देखते हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो पूरे एट स्टेट से क्रॉस करता है, यानी india का जो एट स्टेट है, जैसे कौन कौन सा स्टेट हो जाता है उसको अभी आगे देखेंगे। तो एट स्टेट से क्रॉस कर रहा है हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। india जो है पूरे वर्ल्ड में सेवेंथ नंबर पे आता है, यानी कि एरिया के हिसाब से देखा जाए तो सेवेंथ जो लार्जेस्ट कंट्री है वो india है। तो इससे पहले जो जो कंट्रीज़ है उसका लोकेशन हम लोग देखेंगे। तो सबसे फर्स्ट जो है वो है रशिया। तो ये वाला एरिया जो है ये रशिया का है। कौन सा कलर है ये? तो जो लाइट ग्रीन कलर का जो दिख रहा है वो रशिया है। फिर उसके बाद है कनाडा। तो ये जो पिंक कलर में दिख रहा है ये वाला एरिया कनाडा का है। फिर उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो ये ब्लू कलर वाला यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। फिर उसके बाद चाइना, तो ये डार्क ब्लू जो है ये यूनाइट मतलब चाइना है। फिर उसके बाद ब्राज़ील, तो ये वाला जो एरिया है ये रेड वाला ये ब्राज़ील का है। फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, तो यहाँ जो है ये ऑस्ट्रेलिया है। फिर उसके बाद है india, यानी कि जो india है वो सेवेंथ नंबर पे आ रहा है, तो india यहाँ पर है। india के बाद भी इन्होंने तीन दे दिया है, जैसे अर्जेंटीना को देखेंगे तो अर्जेंटीना ये जो पर्पल वाला है ये अर्जेंटीना है। फिर उसके बाद कजाकिस्तान, यानी कि यहाँ पर कजाकिस्तान है, और फिर सूडान, यहाँ पर सूडान है। तो ऐसे करके जो एरिया के हिसाब से देखा जाए तो india सेवेंथ लार्जेस्ट आता है। और उसके बाद सेवेंथ लार्जेस्ट आने के बाद इसके बाद जो भी कंट्रीज़ आ रहे हैं जैसे कि अर्जेंटीना, कजाकिस्तान और सूडान, तो उसको हम लोगों ने यहाँ पर मैप पे देखा। फिर लैंड नेबर्स जो है वो सात है, यानी कि india से जो भी कंट्रीज़ अपना बाउंड्री शेयर कर रहा है तो जो लैंड से शेयर कर रहा है तो वो सात है। और नेबरिंग आइलैंड कंट्रीज़ है, यानी कि जो वाटर से मतलब india का शेयर कर रहा है बाउंड्री तो वो दो है। अगर टोटल नेबर्स देखा जाए तो हमारे पास नौ पूरे जितने भी नेबर्स है तो नौ नेबर्स है, उसमें से सात जो है वो लैंड से शेयर कर रहे हैं बाउंड्री और दो जो है वो वाटर से बाउंड्री शेयर कर रहे हैं। india से सबसे ज़्यादा मतलब सबसे लॉन्गेस्ट बॉर्डर शेयर करने वाला जो देश है वो है बांग्लादेश, यानी कि जो बांग्लादेश की सीमाएं हैं वो india से बहुत ज़्यादा अपना बॉर्डर शेयर करती है।
और उसके बाद जो सबसे शॉर्टेस्ट बॉर्डर लगता है वो अफ़गानिस्तान से लगता है। मतलब कि india से लैंड और वाटर बॉर्डर से मतलब शेयर कर रहे हैं, मतलब जो भी हमारे नेबर्स है वो या तो लैंड से हमारा पास बॉर्डर शेयर कर रहा है या तो वाटर से बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो उसमें से सबसे लॉन्गेस्ट बॉर्डर जो है वो बांग्लादेश से शेयर होता है और जो सबसे शॉर्टेस्ट बॉर्डर है वो अफ़गानिस्तान से शेयर होता है। यानी अफ़गानिस्तान से कुछ छोटा सा ही पार्ट जो कि जम्मू कश्मीर वाला एरिया में आता है, तो वो छोटा सा पार्ट जो है वो ही कवर होता है। टोटल 106 किलोमीटर के आसपास अफ़गानिस्तान का जो है वो बॉर्डर लगता है। तो जो पूरे एट स्टेट्स है वो क्रॉस करते हैं india से, तो यानी कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वहाँ से एट स्टेट्स जो है वो क्रॉस कर रहे हैं। तो कौन कौन से है वो स्टेट देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट नंबर पे है गुजरात, फिर उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, वेस्ट बंगाल, इधर त्रिपुरा और मिज़ोरम। तो देखो जो राजस्थान वाला एरिया है वहाँ से एकदम छोटा सा पार्ट जो है यहाँ से टच करके वो जा रहा है। तो पूरे जो है वो एट स्टेट्स है हमारे जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से क्रॉस कर रहे हैं। कौन कौन सा? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिज़ोरम। तो दो दो करके पेयर बना के हम लोग याद कर लेंगे। गुजरात और राजस्थान साथ में, फिर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ साथ में, झारखंड, वेस्ट बंगाल साथ में और फिर त्रिपुरा और मिजोरम साथ में। तो ये जो एट स्टेट्स हैं ये क्रॉस कर रहा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से। अब देखते हैं जो नेबरिंग कंट्रीज़ है india का। तो हम लोगों ने देखा कि सात जो है वो लैंड बॉर्डर शेयर कर रहे हैं और जो मतलब दो ऐसे हैं जो कि वाटर बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं लैंड बॉर्डर शेयर करने वाले सात कौन कौन से कंट्रीज़ हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान से बॉर्डर शेयर हो रहा है, फिर उसके बाद ये अफ़गानिस्तान से शेयर हो रहा है। अफ़गानिस्तान का बहुत छोटा सा पार्ट शेयर होता है, जैसे ये वाला जो एरिया देख रहे हैं ये इतना ही कवर होता है अफ़गानिस्तान से। फिर उसके बाद चाइना से शेयर हो रहा है, फिर नेपाल, इधर भूटान और इधर बांग्लादेश और ये वाला एरिया जो है वो म्यांमार। तो कितना हो गया, one two three four five six seven, तो सेवन हो गया ना। तो ऐसे ही कौन कौन से मतलब लैंड जो बॉर्डर शेयर कर रहा है india के साथ, तो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। तो ये जो है ये सात तरह के ऐसे जो कंट्रीज़ है वो लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं india के साथ। उसके बाद जो आता है वो वाटर बॉर्डर शेयर करने वाले। तो देखो जैसे यहाँ पर जो एरिया है ये वाला है, पहला है श्रीलंका और उसके बाद ये जो मालदीव्स है। तो ये दो ऐसे कंट्रीज़ हैं या फिर इनको आइलैंड भी बोला जा सकता है जो कि india से शेयर करते हैं मतलब बाउंड्री।
यानी कि ये दो ऐसे आइलैंड कंट्रीज़ हैं, श्रीलंका और मालदीव्स, जिससे india का बॉर्डर शेयर होता है। कौन सा? तो वाटर बॉर्डर शेयर होता है। तो हम लोगों ने देखा नाइन ऐसे कंट्रीज़ जो कि india से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है, सात जो लैंड से शेयर कर रहा है और दो ऐसे जो वाटर से शेयर कर रहा है। अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पर जो बांग्लादेश है उससे सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर हो रहा है हमारा india का, यानी कि बांग्लादेश इज़, मतलब अगर क्वेश्चन पूछता है कि which country shares the longest border with India, तो आंसर होगा बांग्लादेश। और फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि सबसे शॉर्टेस्ट बॉर्डर जो है वो अफगानिस्तान से शेयर हो रहा है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि which country share the shortest border with India, तो क्या हो जाएगा? तो अफगानिस्तान आंसर हो जाएगा। तो देखते हैं Physiographic Division of India, यानी कि india का जो Physiographic बेसिस पे डिवीज़न किया गया है, तो वो डिवीज़न देखते हैं कि इसके अंदर कैसा कैसा और क्या क्या आकृति हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो सबसे फर्स्ट जो है वो है हमारा नॉर्दर्न माउंटेन, यानी कि जो नॉर्थ में माउंटेन हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो है सबसे पहले। तो देखो यहाँ पर वन नंबर जो है, यानी कि यहाँ से जो एरिया ये दिख रहा है हल्का ब्राउनिश टाइप में, तो ये एरिया जो है ये नॉर्दर्न माउंटेन रीजन का है। फिर उसके बाद सेकेंड नंबर पे है द नॉर्दर्न प्लेन, यानी कि जो नॉर्दर्न प्लेन का रीजन है, यानी कि ये जो ग्रीन वाला एरिया दिख रहा है ये हमारा नॉर्दर्न प्लेन है। फिर उसके बाद है पेनिसुलर प्लेट्यू, तो ये वाला जो एरिया हम लोगों को दिख रहा है ये है हमारा पेनिसुलर प्लेट्यू। फिर उसके बाद है इंडियन डेजर्ट, तो यहाँ पर हमारा इंडियन डेजर्ट हम लोगों को देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद है इंडियन आइलैंड्स, यानी कि india के पास जो भी आइलैंड्स है उसको हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसे यहाँ पर एक आइलैंड हम लोग को देखने को मिल रहा है, यहाँ पर एक आइलैंड देखने को मिल रहा है। फिर उसके बाद हम लोगों को देखने को मिल रहा है कोस्टल प्लेन्स, यानी कि india के पास जो भी कोस्टल प्लेन्स है, तो ये वाला जो एरिया है इधर कोस्टल प्लेन्स का एरिया है हमारा। तो यहाँ पर हम लोगों ने लोकेशन की बात कर ली। अब देखते हैं कि जैसे नॉर्दर्न माउंटेन है हमारे पास, तो सबसे पहले तो Physiographic डिवीज़न में हम लोगों को माउंटेन देखना पड़ेगा। फिर जैसे जैसे हम लोग नीचे आते जाएंगे तो वैसे वैसे हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक या डिफरेंट डिफरेंट डिवीज़न हम लोगों को देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला उसमें नॉर्दर्न माउंटेन, फिर है नॉर्दर्न प्लेन, फिर पेनिसुलर प्लेट्यू है, फिर इंडियन डेजर्ट है। इंडियन डेजर्ट जो है थार हमारे पास, वो सबसे इम्पॉर्टेंट डेजर्ट हो जाता है क्योंकि india के पास वही एक डेजर्ट है। फिर है इंडियन आइलैंड्स, दो तरह के आइलैंड्स हम लोगों को देखने को मिलेंगे, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड और फिर लक्षद्वीप आइलैंड। फिर उसके बाद आता है कोस्टल प्लेन्स, यानी कि जो हमारे पास ये कोस्टल प्लेन्स है यहाँ पर, तो ये जो है ये हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट Physiographic डिवीज़न देखने को मिलेगा। तो अब एक एक करके जितने भी हमारे Physical डिवीज़न किए हुए हैं india को, उसको हम लोग देखते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहला है जो है नॉर्दर्न माउंटेन रीजन, यानी कि नॉर्थ में जो हम लोगों को माउंटेन देखने को मिल रहा है वो किस टाइप का माउंटेन है उसे हम लोग यहाँ पर समझेंगे। तो ये सबसे पहले तो new structurally and folded mountain है, यानी कि फोल्डेड माउंटेन क्या होता है हम लोग जानते हैं, जब दो प्लेट्स जो रहता है वो आपस में कोलैप्स्ड करता है तो इनके कोलैप्स से जो यहाँ पर प्रेशर जनरेट होता है उससे जो माउंटेन क्रिएट होता है उसको हम लोग फोल्डेड माउंटेन बोलते हैं। तो इस जो माउंटेन रेंज है हमारा, इसमें क्या क्या है, तो it consist of Himalaya, their offshoots and foothills. तो ये जो है ये हिमालय कंसिस्ट करता है, उनका ऑफ शूट इसके पास है, और जो फुट हिल है यानी कि जो नीचे वाला एरिया जहाँ से हम लोग चढ़ते हैं, ये वाला चीज़ जो है वो तीनों कंसिस्ट करता है हमारे हिमालय में। हिमालय का मतलब क्या होता है, हिम प्लस आलिया, यानी कि अबोर्ड ऑफ स्नो, यानी कि जो बर्फ़ का घर है वो हिमालय को बोला जाता है, क्योंकि हिमालय तो बहुत नॉर्दर्न साइड में पड़ रहा है। और इसमें जो हम लोग देखेंगे माउंटेन रेंज का हाइट तो वो भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा रहता है। तो हम लोग जानते हैं जैसे जैसे हम लोग ज़मीन से ऊपर जाने लगेंगे तो फिर जो टेम्परेचर रहता है वो डिक्रीज़ करने लगता है। तो इसीलिए जो हिमालय है वो हमेशा बर्फ़ से कवर रहता है, तो इसीलिए इसे अबोर्ड ऑफ स्नो बोला जा रहा है। नंगा पर्वत जो है वो एक वेस्ट में माउंटेन रेंज है हिमालय में, वहाँ से लेके ईस्ट में नामचा बरवा तक यहाँ पर टू सिंटैक्शियल बेंड्स हम लोगों को देखने को मिलता है, जैसे कि हेयर पिन टर्न्स कर रहा है, मतलब कि जो वेस्ट में नाम नंगा पर्वत है हमारा, यानी कि यहाँ वेस्ट किधर है, यानी गुजरात वाले एरिया में तो नंगा पर्वत, और ईस्ट में नामचा बरवा यानी अरुणाचल प्रदेश के पास हमारा नामचा बरवा देखने को मिल रहा है। और जो नंगा पर्वत है वो जम्मू एंड कश्मीर में हम लोगों को देखने को मिला है, यानी कि जम्मू कश्मीर वेस्ट से लेके ईस्ट में नामचा वर्मा तक यहाँ पर जो मतलब माउंटेन रेंज है वो ऐसे टर्न कर लिया। हेयर पिन हम लोगों ने देखा है कि वो कुछ इस तरह से रहता है ना, तो ऐसे ही जो माउंटेन है वहाँ पर ऐसे टर्न ले लिए हैं नंगा पर्वत के पास और इधर नामचा वर्मा अरुणाचल प्रदेश के पास। फिर उसके बाद ये जो टर्न है ये जनरेट कैसे हो गया, मतलब जब पेनिसुलर प्लेट्यू जो है वो तो गोंडवाना लैंड का पार्ट था हमारा जो सदर्न इंडिया है, तो वो जब वहाँ से ड्रिफ्ट होके इधर अपर साइड में आके जब नॉर्दर्न पार्ट से टकराया तो उसके कारण जो प्रेशर जनरेट होता है उसके वजह से जो ये दो माउंटेन रेंज देखने को मिल रहा है हम लोग को, ये सिंटैक्सियल बेंड्स यानी कि जैसे हेयर पिन टर्न करता है उस तरह से ये टर्न कर लेता है अपने आप को। तो it is form due to the pressure exerted by the peninsular plateau, यानी कि जो पेनिसुलर प्लेट्यू आया उससे जो प्रेशर जनरेट हुआ उसके कारण यहाँ पर टर्न देखने को हम लोगों को मिलता है। देखो, moving from west to east width decreases and height increases.
तो हम लोग जैसे जैसे वेस्ट से ईस्ट की तरफ आने लगते हैं, यानी कि जो वेस्ट यानी कि जम्मू कश्मीर वाला रीजन है उधर से ईस्टर्न साइड में यानी कि जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है वहाँ पर आने लगते हैं, तो वेथ जो है वो डिक्रीज़ करने लगता है, यानी कि जो चौड़ाई है Mountains की वो डिक्रीज़ करने लगता है। मतलब ये इधर से चौड़ा है और इधर से आके पतला हो जाता है। तो इस तरह से कुछ हम लोग को फॉर्मेशन देखने को मिलता है। लेकिन जो हाइट रहता है वो हम लोग वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाते जाते वो और भी बढ़ते देखेंगे। जैसे अगर हम लोग स्टार्ट करेंगे नंगा पर्वत से और जाएंगे एकदम लास्ट नामचा बरवा तक, तो वहाँ का हाइट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हम लोगों को देखने को मिलता है। अब देखते हैं जो ये himalyan mountain range है या नॉर्दर्न माउंटेन जो रेंज है ये कौन-कौन से स्टेट्स में है। तो सबसे फर्स्ट स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर, फिर पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। यानी कि इन स्टेट्स में जो है ये नॉर्दर्न माउंटेन रीजन का हम लोगों को एक्सपेंशन देखने को मिलता है। अब इसके अंदर ना डिफरेंट डिफरेंट जो भी रेंजेस आ रहे हैं उसको हम लोग देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट रेंज आता है द ट्रांस हिमालयन रीजन या ट्रांस हिमालयन रेंज, फिर उसके बाद आता है ग्रेट Himalayas, फिर थर्ड नंबर पे मिडिल हिमालय और उसके बाद शिवालिक। तो ये चार तरह का जो भी रेंजेस है ये हम लोगों को नॉर्दर्न माउंटेन रीजन में देखने को मिल रहा है। तो एक एक करके माउंटेन रीजन में जो रेंजेस हम लोगों को देखने को मिली थी वो चार तरह की रेंजेस थी।
नॉर्दर्न माउंटेन
ट्रांस हिमालयन रीजन, फिर हिमाद्री या ग्रेट Himalayas उसे बोलते हैं, फिर हिमाचल और उसके बाद है लास्ट शिवालिक। तो इसमें सबसे पहले हम लोग ट्रांस हिमालयन रीजन को कवर करने वाले हैं। तो ट्रांस हिमालयन रीजन जो है वो ना मतलब जब हिमालय का फॉर्मेशन हो रहा था उससे पहले ही ये फॉर्म हो गया था। पहले हम लोग समझते हैं हिमालय का फॉर्मेशन कैसे होता है, छोटा सा हम बताते हैं। पहले देखो तो हम लोग जानते हैं कि ये हमारा जब india मतलब पूरा वर्ल्ड है तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड था। ऊपर वाला जो पार्ट था इसको लूरेशिया बोलते थे और नीचे वाला को गोंडवाना लैंड बोलते थे। तो ये जो गोंडवाना लैंड था यहाँ का जो एक पार्ट था यहीं पर india का सदर्न वाला एरिया हम लोगों को देखने को मिलता था। लूरेशिया या अंगारा लैंड भी इसे बोला जाता था। फिर उसके बाद यहाँ पर और हम लोगों को क्या देखने को मिलता था, तो जो लार्ज वाटर बॉडीज़ था और एक हमारा जो हैवी कॉन्टिनेंट था, यानी कि जो कॉन्टिनेंट था सारा कॉन्टिनेंट तो पहले एक ही साथ था, तो वो जो कॉन्टिनेंट है इसको हम लोग बोलते थे पैंजिया। और जितना भी वाटर बॉडीज़ है यानी कि आसपास इसका जितना भी ये सारा वाटर बॉडीज़ है इसको हम लोग बोलते थे पैंथलासा। यानी कि पहले दो ही मेजर चीज़ हम लोगों को देखने को मिलता था, जो मेजर कॉन्टिनेंट था उसको पैंजिया बोलते थे और मेजर जो वाटर मास था उसको हम लोग पैंथलासा बोलते थे। तो एक टाइम पे क्या होता है, ये जो पैंथलासा है इसके बीच में हम लोगों को एक मतलब ओशन देखने को मिलता है, टेथिस सी देखने को मिलता है। इस सी का नाम क्या है? टेथिस सी नाम है। और यहाँ पर जो इंडिया का जो सदर्न वाला पार्ट है वो है। तो जब आगे जितना भी प्लेट का मूवमेंट होने लगा उसके कारण जो है इनमें मूवमेंट देखने को मिला हम लोगों को, और धीरे धीरे ये वाला जो पार्ट है ये ऊपर के ऊपर और जाने लगा। तो ये जो टेथिस सी है एक टाइम पे जब इसको और धक्का दे दे के दे दे के ये टेथिस सी को, और यहाँ पर तो हम लोगों को जानते हैं कि जो नॉर्दर्न वाला पार्ट है वो देखने को मिल ही रहा है, तो ये यहीं पर है एकदम फिक्स्ड, और ये मूव करने लगा, यानी जो सदर्न वाला एरिया है वो मूव करने लगा। मूव करते करते जब ये ऊपर जाता है तो ये जो टेथिस सी है इसका जो पानी है ये धीरे धीरे ऊपर चढ़ने लगता है, और बहुत सालों करोड़ों मतलब टाइम लगेगा ना भाई, इतना जो हिमालय का फॉर्मेशन हो रहा है तो इसमें भी टाइम लगता है। तो जब ये ऊपर जाते जाता है जाते जाता है तो इसके जो सेडिमेंट्स रहते हैं वो सूख जाते हैं और वही धीरे धीरे हिमालय का फॉर्मेशन कर देते हैं। तो मतलब टेथिस सी से ही हिमालय का ओरिजिन हुआ है हम लोग बोल सकते हैं। तो जो टेथिस सी है उसके जो सेडिमेंट्स है सूखने के बाद धीरे धीरे वो हार्ड होने लगे और भी एक टाइम के आने के बाद वो हिमालय का फॉर्मेशन कर दिए। तो देखो जब ये टेथिस सी था ना उसी टाइम पे ये जो ट्रांस हिमालयन वाला रीजन है ये फॉर्म हो जाता है। तो यानी कि हिमालय का बनने से भी पहले जो ट्रांस हिमालयन वाला रीजन है वो हम लोगों को देखने को मिलता है। तो इसके अंदर कौन कौन सा जोन मतलब रीजन आ रहा है तो उसको देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें काराकोरम आता है, फिर लद्दाख आता है, जास्कर आता है और कैलाश रेंज आता है। देखो इसके अंदर पीर पंजाल को भी हम लोग रख सकते हैं, लेकिन बहुत सारे जो जियोग्राफर्स हैं उनके बीच में एक कंट्रोवर्सी चल रहा है, क्योंकि पीर पंजाल का जो भी रॉक्स हम लोग को देखने को मिल रहा है वो नया रॉक्स है, यानी कि जो न्यू टाइम का रॉक है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन जो ट्रांस हिमालय है ऐसा कहा जा रहा है कि वो जब टेथिस सी था तभी उसका ओरिजिन हो गया था। तो फिर ऐसा कैसे होता सकता है कि बाकी सारे जितने भी रेंजेस हैं यानी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, तो ये सारे में हम लोगों को न्यू मतलब उस टाइम का रॉक देखने को मिल रहा है और जो पीर पंजाल है उसमें नया रॉक देखने को मिल रहा है। तो इसमें कंट्रोवर्सी चल रहा है कि मतलब पीर पंजाल को ट्रांस हिमालयन में इंक्लूड करें या ना करें। तो ये हम लोगों ने देखा कि इट फॉर्म बिफोर हिमालय, यानी कि हिमालय का ओरिजिन से पहले ही जो ट्रांस हिमालयन का रीजन है वो फॉर्म हो गया था। तो देखो जो ट्रांस हिमालयन का रीजन है ये मेनली हम लोग को नॉर्थ मतलब जो कश्मीर वाला रीजन है यानी कि उसमें हम लोगों को देखने को मिल रहा है, यानी कि ये कश्मीर वाला ही रीजन में हम लोगों को ट्रांस हिमालय पूरा तरह से दिखता है। जैसे ये फर्स्ट रेंज हो गया काराकोरम, फिर लद्दाख, फिर जास्कर, ऐसे करके हम लोग को जो रेंजेस है वो कश्मीर के ही अंदर देखने को मिल रहा है।
देखो इसमें जो डिफरेंट डिफरेंट हम लोग को माउंटेन देखने को मिलते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं काराकोरम वन, काराकोरम टू, काराकोरम थ्री, काराकोरम फोर। तो ऐसे करके इसमें बहुत सारे रेंजेस देखने को मिल रहे हैं। अब बार बार काराकोरम काराकोरम बोलेंगे तो मुंह थक जाएगा ना, इसलिए हम लोग शॉर्टकट में इसको के वन बोलते हैं, के टू बोलते हैं, के थ्री बोलते हैं, ऐसे करके। तो उसी में से सबसे हाईएस्ट पीक जो है india का वो कौन सा है, तो माउंट के टू, और इसको हम लोग बोलते हैं गॉडविन ऑस्टिन के भी नाम से जाना जाता है। यानी कि जो माउंटेन के टू है या जो गॉडविन ऑस्टिन है, इसका हाइट कितना है, तो eight thousand six hundred and eleven metre. तो ये हाईएस्ट पीक है कहाँ का, india का। तो अब सबसे हाईएस्ट पीक है कौन सा, माउंट के टू। फिर उसके बाद सुचर जोन जो है ये ट्रांस हिमालयन रेंज को सेपरेट करता है ग्रेट हिमालय से। यानी कि जो ग्रेट हिमालय हम लोगों ने अभी देखा था, चार तरह के रेंजेस देखे थे हम लोगों ने, कौन कौन सा, सबसे पहले है ट्रांस हिमालयन रेंज, इसके बाद है ग्रेट हिमालय रेंज, फिर उसके बाद कौन सा आता है लेसर हिमालय, और फिर आता है शिवालिक। यानी कि जो ट्रांस हिमालयन और जो ग्रेट हिमालय है, यानी कि ये वाला जो लाइन है ये जो सेपरेट करता है ट्रांस को किससे, ग्रेट हिमालय से, तो इसको क्या बोला जाता है, सूचर जोन बोला जाता है। नेक्स्ट जो है उसे देखते हैं, यानी कि जो नेक्स्ट माउंटेन रेंज है उसे कवर करते हैं, यानी कि ग्रेट Himalayas को। ग्रेट Himalayas को हिमाद्री के नाम से भी जाना जाता है और इसे इनर Himalayas भी बोला जाता है। नाम रखने का था, नाम बहुत सारा रख के चल गए। अब देखो तो हिमाद्री, ग्रेट हिमालय या इनर हिमालय, हम लोग एक पकड़ के चलते हैं, ग्रेट हिमालय बोलते हैं। तो ये जो ग्रेट हिमालय, इसमें सबसे हाईएस्ट रेंज देखने को मिलता है, यानी कि पूरे india में जितनी भी लंबी लंबी चोटियाँ हैं, यानी जितने भी लंबे लंबे माउंटेन पीक्स हैं, वो सब हम लोगों को ग्रेट हिमालय के अंदर देखने को मिलता है। इसका एवरेज हाइट है सिक्स थाउजेंड मीटर, सोचो सिक्स थाउजेंड मीटर है। यानी कि इसमें जितने भी हम लोगों को माउंटेन रेंजेस देखने को मिले या माउंटेन पीक्स देखने को मिलेंगे तो उसका एवरेज हाइट यानी मोटा मोटी मान लिया गया है, एक्यूरेट नहीं है कि सिक्स थाउजेंड मीटर ही है, यानी एवरेज जब इसका सिक्स थाउजेंड है तो सोचो रियल में कितना बड़ा होगा। तो इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पीक्स जो है वो लाई करते हैं, यानी कि जितने भी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज हम लोग को देखते हैं, सब माउंटेन रेंज हम लोगों को इसमें देखने को मिलता है। जैसे some important mountain peaks like Mount Everest Nepal में है,
जो हमारा माउंट एवरेस्ट है उसको हम लोग नेपाल में क्या मतलब नेपाल के जो लोग हैं वो उसको सागर माथा भी बोलते हैं। और सागर माथा का मतलब क्या होता है, गॉडेस ऑफ द स्काई. तो वहाँ पर बोला जाता है माउंट एवरेस्ट को नेपाल के लोगों के द्वारा।
कंचनजंगा सिक्किम में है, उसके बाद नंदा पर्वत, फिर उसके बाद है नंदा नंगा पर्वत, तो ये हमारे जम्मू कश्मीर में है। फिर उसके बाद आता है नंदा देवी, फिर जो नंदा देवी है ये हम लोग को उत्तराखंड में देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ तरह से इम्पॉर्टेंट पीक्स है जो कि ग्रेट Himalayas में लाइक कर रहा है। इसके साथ बहुत भी अलग अलग तरह के पीक्स हम लोग को देखने को मिलते हैं।
The great Himalayas is separated from the lesser Himalayas by main central thrust. तो जो ग्रेट हिमालय है वो लेसर हिमालय से सेपरेट हो रहा है मेन सेंट्रल थ्रस्ट से। जैसे हम लोगों ने देखा था ये ट्रांस हिमालयन रीजन है, फिर उसके बाद ग्रेट हिमालय, फिर हम लोग को लेसर हिमालय देखने को मिल रहा है और फिर शिवालिक देखने को मिल रहा है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि जो ट्रांस हिमालय और ग्रेट हिमालय को अलग करने वाला जोन क्या कहलाता है, तो सूचर जोन कहलाता है। फिर उसके बाद अब हम लोग देख रहे हैं कि जो ग्रेट हिमालय है और लेसर हिमालय उससे एक दूसरे से क्या डिफर कर, मतलब क्या उसको सेपरेट करता है, तो मेन सेंट्रल थ्रस्ट जो है वो इन दोनों को सेपरेट कर रहा है। हम लोगों ने देखा ये वाला ट्रांस का रीजन हो गया, फिर उसके बाद ग्रेट हिमालय, लेसर हिमालय और अब शिवालिक। तो ट्रांस और ग्रेट हिमालय को सेपरेट करने वाला जोन कौन सा है, तो सूचर जोन। और फिर उसके बाद ग्रेटर हिमालय और लेसर हिमालय को सेपरेट करने वाला जोन मेन सेंट्रल थ्रस्ट बोलते हैं हम लोग उसको। तो कवर करते हैं जो हमारा थर्ड रेंज है, यानी कि उसको कवर करने वाला है, यानी लेसर हिमालय का। लेसर हिमालय को हम लोग हिमाचल हिमालय के नाम से भी जानते हैं और मिडिल हिमालय के भी नाम से जानते हैं, क्योंकि ये मिडिल में पड़ता है। तो इसकी जो एवरेज हाइट है, यानी कि यहाँ जो माउंटेन रेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है उसकी एवरेज हाइट जो है वो 3700 से लेके 4500 मीटर तक इसका एवरेज हाइट जाता है। फिर वेथ की बात करें हम लोग अगर, तो ये 80 से लेके 100 किलोमीटर तक जाता है। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट रेंजेस हम लोग को देखने को मिलेंगे, जैसे Dhauladhar range, Mussoorie range, Mahabharat range. तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस हम लोगों को लेसर हिमालय में देखने को मिलेंगे। फिर यहाँ पर बहुत अलग अलग तरह का वैलीज़ भी देखने को मिलती है, जैसे कश्मीर वैली हो गया, लाहौल स्पीति वैली हो गया, का कुल्लू एंड कांगड़ा वैली हो गया। तो ऐसे करके हम लोग को डिफरेंट डिफरेंट जो वैलीज़ है वो भी हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। फिर हम लोगों को यहाँ पर अल्पाइन ग्रासलैंड भी देखने को मिल रहा है, यानी कि जो अल्पाइन ग्रासलैंड कहाँ पाया जाता है, तो जो ठंडा वाला इलाका रहता है उस जगह के एरिया में हम लोग को अल्पाइन ग्रासलैंड देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो अल्पाइन ग्रासलैंड मिलता है उसको हम लोग मर्ग के नाम से जानते हैं, जैसे कि गुलमर्ग और सोनमर्ग हम लोग को कश्मीर में देखने को मिलेगा, वहीं बुग्याल जो है वो हम लोग को उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। ये अल्पाइन ग्रासलैंड्स हैं। ये फेमस है हिल स्टेशन के लिए, यानी कि जितने भी हिल स्टेशन है फेमस फेमस वो हम लोगों को लेसर हिमालय या फिर बोलो हिमाचल हिमालय उसमें देखने को मिलता है हम लोगों को। फेमस हिल स्टेशन की बात करें तो जैसे शिमला हो गया, कुल्लू हो गया, मनाली हो गया, मसूरी हो गया, दार्जिलिंग हो गया, ये जितने भी फेमस हिल स्टेशन है जहाँ पर घूमा घूमने जाया जाता है, तो ये सब फेमस हिल स्टेशन हम लोग को लेसर हिमालय के अंदर देखने को मिलता है। फिर उसके बाद Lesser Himalaya separated from Shivalik by main boundary fault, यानी कि जो लेसर हिमालय है शिवालिक से अलग हो रहा है तो मेन बाउंड्री फॉल्ट से हो रहा है। तो देखो जैसे ये ट्रांस वाला हो गया, फिर उसके बाद ग्रेट हिमालयाज हो गया, फिर लेसर हिमालय और शिवालिक, यानी कि अब जो ये वाला रीजन आ रहा है इसको हम लोग मेन बाउंड्री फॉल्ट बोल रहे हैं। तो देखा हम लोगों ने क्या क्या, ट्रांस को और ग्रेट हिमालय को अलग कर रहा है सूचर जोन, फिर ग्रेट हिमालय लेसर हिमालय से अलग हो रहा है main boundary fault, sorry main central thrust से, फिर उसके बाद जो लेसर हिमालय शिवालिक से सेपरेट हो रहा है मेन बाउंड्री फॉल्ट से। तो ये तीन तरह के जो हम लोगों को दिए हैं जोन्स दिए हुए हैं, जिससे ये तीन चारों हिमालय का डिवीज़न हो रहा है।
तो हमारा लास्ट।
लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो कौन सा है, तो शिवालिक है। इसे हम लोग आउटर हिमालय भी बोलते हैं। तो इसका जो वेथ है ये हम लोग को टेन से फिफ्टी किलोमीटर तक देखने मिल रहा है, यानी कि चौड़ाई जो माउंटेन रेंज की चौड़ाई है वो दस से लेके पचास किलोमीटर तक हम लोगों को देखने को मिल रही है। फिर इसका जो हाइट रहता है वो नाइन हंड्रेड से लेके ट्वेल्व हंड्रेड तक जाता है, यानी कि नौ सौ से लेके बारह सौ मीटर तक इसका जो हाइट है वो जाता है। ये कॉन्टीन्यूअस नहीं है, क्योंकि अभी हम लोगों ने जानते हैं कि जो और दो रेंजेस हम लोगों ने देखा था, कौन कौन सा, ग्रेट हिमालय वाला और उसके बाद लेसर हिमालय वाला, तो वो कॉन्टीन्यूअस रीजन है क्योंकि उनमें हम लोगों को टूटा फूटा नहीं देखने को मिलता है। लेकिन जब हम लोग शिवालिक की बात करते हैं तो शिवालिक जो है ये टूटा फूटा रहता है, ये कंटिन्यूअस नहीं है, क्योंकि सबसे पहला तो ये एकदम फुटहिल ऑफ हिमालय है, यानी कि हिमालय से एकदम नीचे है, और ये अभी भी बनने वाले फेज़ में है, यानी कि अभी भी बिल्डिंग फेज़ में है। तो ये जब बन रहा है तो हो सकता है कभी आ गया वहाँ से ग्लेशियर गिर गया तो कुछ पार्ट उसका टूट गया, फिर से बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कारण की वजह से मतलब ये टूटता रहता है और बनता रहता है। रिसेंट पार्ट्स ऑफ हिमालय, या अभी मैंने बताया कि जैसे जो हिमालय का फॉर्मेशन हो रहा है तो उसका सबसे जो बाद में बना हुआ पार्ट है वो हिमालय का शिवालिक ही है, यानी ये अभी भी बन रहा है। फिर उसके बाद between Shivalik and Himachal Himalayas there are several valleys, example Kathmandu valley. Him Shivachal sorry Himachal और शिवालिक के बीच में हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट वैलीज देखने को मिलता है, जैसे कि काठमांडू वैलीज हो गया। इन वैलीज को हम लोग वेस्टर्न साइड में, यानी कि जो पंजाब वाला एरिया है, मतलब जम्मू कश्मीर पंजाब वो वाला एरिया है, वहाँ पर हम लोग दून और द्वार्स बोल रहे हैं कि ये जो वैली का वेस्टर्न साइड है उसको, सॉरी वैली है, वैली के वेस्टर्न साइड, वैली का ईस्ट ये हो गया, वैली का वेस्ट ये हो गया, तो वेस्टर्न साइड का जो पार्ट है ये वाला, इसको हम लोग दून्स या द्वार बोलते हैं। जैसे फेमस जो दो दून और द्वार आप लोग जानते हो, जैसे हरिद्वार और देहरादून, तो ये दो फेमस वैलीज हम लोगों को देखने को मिल रहा है कहाँ पर, शिवालिक में।
फिर ये बहुत ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड होता है, क्योंकि अभी बताया कि जैसे ये फुटहिल ऑफ हिमालय है, तो यानी कि ये इस यहाँ पर प्लेन एरिया हम लोगों को देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर पीपल जो है बहुत ज़्यादा इनहेबिटेड करते हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड हम लोगों को देखने को मिलता है। फिर इसका जो लोअर पार्ट रहता है उसको हम लोग तराई रीजन से जानते हैं। जैसे देखो एक ये माउंटेन है, माउंटेन है, यहाँ से जब रिवर फ्लो हो रहा है तो ये अपने साथ जितने भी पत्थर बड़े-बड़े लेके आते हैं वो आके ये यहाँ पर फुट हिल्स पे डिपॉजिट करते हैं। डिपॉजिट करने के बाद जब ये आगे और मूव करता है वैली, तो यहाँ का जो एरिया रहता है वो बहुत ज़्यादा दलदल वाला एरिया हो जाता है, उसको तराई रीजन बोला जाता है। और यहाँ पर जो ये मतलब क्या बोला जाए, पत्थर को सब डिपॉजिट किया है, तो इसको हम लोग क्या बोल, तो ये एरिया को हम लोग बाबर रीजन के नाम से जानते हैं। और जब हम बा-, बाबर रीजन पे जब आता है रिवर, तो ये यहाँ पर मतलब लुप्त हो जाता है, यानी कि जब पानी ऊपर से गिर रहा है, इतना बड़ा-बड़ा पत्थर है कि रिवर दिखता ही नहीं है। फिर उसके बाद जब रिवर आता है वापस से ये वाले एरिया में, तो एक टाइम के लिए रिवर कंफ्यूज हो जाता है और अपना पानी को स्प्रेड कर लेता है और वहीं पर रुका रहता है, जिसके कारण वहाँ पर बहुत दलदल वाला एरिया हम लोगों को देखने को मिलता है और इसी रीजन को हम लोग तेराई रीजन बोलते हैं। Marshy area covered with thick forest cover, तो ये जो रीजन रहता है ये बहुत मार्शी यानी दलदल वाला एरिया रहता है। अब वहाँ बहुत ज़्यादा दलदल देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पर जो फॉरेस्ट का कवर है वो भी बहुत ज़्यादा हम लोगों को देखने को मिलता है। तो ये था जो है शिवालिक का इंट्रोडक्शन। अब उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, मतलब इंट्रोडक्शन नहीं, पूरा शिवालिक को एक्सप्लेन किया गया। अब हम लोग नेक्स्ट जो है पेनिसुलर प्लेट्यू, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।